इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 9 अगस्ट 2013 विश्वास की घोषणा मैं घोषणा करता हूँ कि मैं विशेश, असाधारण और अलोकिक हूँ मैं घोषणा करता हूँ अब प्रत्याशित आशिर्वाद यहां और अब मेरे रास्ते में है मैं केवल इसे पर्याप्त से अधिक होने से आगे बढ़ता हूँ इश्वर ने मेरे लिए अलोकिक द्वार खोल दिये हैं उन्होंने उच्च व्यक्तियों से मेरे बारे में बात की है मैं इफिसियों तीन बीस को अपने जीवन के पक्ष में और रधी से अधिक बहुतायत से उपर और उपर से देखता हूँ यह मेरी घोषणा है डिव्य स्वास्त्य की स्विक्रोगती डिव्य जीवन मेरा है मैं इश्व में पूर्ण हूँ मैं इश्वर यता का सहयोगी हूँ उनके डिव्य स्वभाव का भागिदार हूँ मैं इश्वर के प्यार से भरा हुआ हूँ और मैं अपने परिवार, दोस्तों, सहकर्मियों और मुझसे जुड़े सभी लोगों को भी वही प्यार देता हूं डिव्यता मुझमें सधैव कार्यरत है आमेन मेरे पास वह होगा जो मैं कहूंगा येशु के नाम में योहन 14-13 मैं मजबूत हूं, मैं स्वस्थ हूं, मैं धन्य हूं, मैं धनी हूं, मैं शक्ति शाली हूं, मैं अभिशिक्त हूं, मैं स्वतंत्र हूं, मैं इश्वर का प्रिय हूं, मैं इश्वर और मानव जाती का कृपा पात्र हूं मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाता हूँ, न की जो मैं देखता हूँ मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ मैं अपने प्रभु के दरबार में तार के पेड की तरह फलता फूलता हूँ, मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फल उत्पन करता हूँ मैं प्रभु में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ, और बुड़ापे में भी मैं ताजा और फलता फूलता रहूँगा मेरा पत्ता मुर्जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वे येशु के नाम में सम्रिद होता है चीजे हमेशा मेरे लिए येशु के नाम में काम कर रही है मैं मसीह येशु में हर अध्यात्मिक आशिरवात का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ, मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है, मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भोतिक शरीर में रहते हैं, मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है और मेरा अंतर्मन सुनता है, प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देता है, और मेरा शरीर पालन करता है, येशु के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ, इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेशा स्पष्ट और व्यक्त होता है मैं अपने शरीर के हर विवरण के लिए जीवन बोलता हूँ मैं अपने मनुभाव से बात करता हूँ परिपून बनो मसीह के मनुभाव की तरह और मैं तुम्हें परमेश्वर के वचन से सरंखित होने की आज्या देता हूँ मैं अपने सनायू और नसों से जीवन बोलता हूँ मैं अपनी मास पेशियों और सनायू बंधन को ताकत बोलता हूँ मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ मैं अपने फेफणों और उत्तकों से सामान्य वेंटिलेशन और परफ्यूजन अनुपाद बनाए रखने के लिए बात करता हूँ मैं अपनी किडनी, लिवर और अगनाशे को पूनता बोलता हूँ मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड़िया जोड और काठिलेज सरेंखित, मजबूत और द्रड है मेरे पूरे उपरी और निचले अंग उत्कृष्ट रूप से कार्य करते है मेरी आँखें इस पश्ट रूप से और पूरी तरह से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन मेरी तवचा एक नवजाच शिशु और इश्वर की सुन्दरता की तरह चिकनी और स्वस्थ है मेरे बालों के रोम कस गए है मैं अपने बालों को स्थिर रहने की आग्या देता हूँ और जहां व्रधी की आवश्यक्ता होती है मैं अपने रोम में विकास छोड़ता हूँ मेरे दाथ, मसूडे, जबडे की हड़ियां और तंत्रिका और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ, मजबूत और परिपूर्ण है मेरे सभी हार्मोन और नियूरो कैमिकल ट्रांस्मिटर्स एक दूसरे के साथ पूर्ण सामन जस्य में है और अपने कारियों को सामान्य रूप से निश्पादित कर रहे है मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खाद्य पदार्थों को पचाने अवशोशित करने और आत्म साथ करने में सक्षम है और चया पचे अपशिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सरजित होते है मैं खाने तकनीक, मीधिया, शिथिलता, गपशप, आलस्य, अधिक नीन, सुस्ती और बाध्यकारी खरिदारी में सभी प्रकार के व्यसनों, शराब, निकोटिन, ड्रग्स, ड्विग हातुमान, अत्यदिक भोग को कैद करता हूँ और मसीह की आग्याकारिता में लेता हूँ जैसे येशु वैसा ही मैं इश्वर ने जो कुछ भी बनाया है वह मेरे लिए जीवन और चंगाई है इसलिए खाद्य पदार्थों, धूल, जानवरों, आदी, ऐलर्जी का मुझे पर कोई अधिकार नहीं है इश्वर ने मुझे इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजनन तंत्र परियाप्त मात्रा में और अच्छी गती शीरता वाले शुक्राणूं का उत्पादन और जमा कर रहा है मेरा प्रजनन तंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है जनम तक भून की रक्षा और पोशन कर रहा है मेरे शरीर का हर अंग हर कोशिका पूर्णता में कार्य करता है जिसके लिए ईश्वर ने इसे कार्य करने के लिए बनाया है और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विक्रती को येशु के नाम पर मना करता हूँ आमेन मेरा संपूर्ण मानव शरी रचना विज्ञान चया पच्चे और शरीर क्रिया विज्ञान मसी यीशु में परिपूर्ण है महिमा हालिलुया आमेन पिता इश्वर मुझे प्यार करते हैं मुझे पता है कि मैं जानता हूं पुत्र इश्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है, मैं जानता हूँ पवित्र आत्मा इश्वर मुझे प्यार करता है, मैं जानता हूँ कि मैं जानता हूँ शलूम